हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरी चैनल वी फर्णी एन फूड़ी में आज हम सिखेंगे हेल्दी एंड टेस्टी मूंग चाट की रेसिपी तो चलिए बिना किसी देरी के शिरू करते हैं ऐसे बनाना इसके लिए सबसे पहले हम लोग एक बोल में तीन बड़े चमच बॉइल कीवे मूंग ले लेंगे इसको हमने राद बर पानी में विगो के रखा था और नमक डालके इसको एक से दो विसल आने तक बॉइल कर लिया है अब हम इसमें बारी कटेवे प्याज एड़ करेंगे अब बारी है इसमें चॉप्ड कीवे टमाटर एड़ करने की या हमने दो बारी टमाटर एड़ किये हैं कटे हुए और यह अनार दाना यानिकी पॉमग्रानेट यह फ्रेश कॉरेंडर लीव्स धनिया पत्ती इसे हम थोड़ा अभी डालेंगे और थोड़ा गानिश के टाइम पर डालेंगे अब बारी है इसमें एक अच्छा सा खटा टेस्ट आने की उसके लिए हम इसमें एक निम्बू निचोड़ेंगे यह चाटड also बहुत अच्छी है और अगर आप लोग वेक्ट लोड़ नहीं करना चाहते हैं तो भी आप नहींगे एपको खाके सी बजा आज जाएगा इतनी टेस्टी होती है कि आप इसे बार बर भर भर बराना चाहेंगे और निम्बू डालने के पाद अब बार है इसमें और अच्छा प्लेवर एड़ करने की वह है चाट मसाला चाट मसाला डालते ही इसका फ्लेवर बिलकुली चेंड हो जाता है और यह बहुत ही टेस्टी लगता है अब हम इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे थोड़ा सा सेंदा नमक और विल कूल वन फोर्ट से भी कम लाल मिर्ची पाउडर थाकि थोड़ा सा चट पटा लगे हमें मिर्ची भी लगे यह जीरू नमबर सेव इसको नाइलोन सेव भी बोलते हैं यह अब किराने की स्टोर पे जाती है अब हम इन सब चीजों को एक साथ मिक्स कर लेंगे अच्छे से तेखिए अच्छे से मिक्स हो गया है अब बारीयासे सर्फ करने की तो हम लोग इस तरीके से पहले से अच्छे से बोल में डाल रेंगे यह चाट खाक के देख कि आपको मुझ में पानी आ रहा होगा लेकिन जब आप इसे बनाएंगे एक बार अगर आपने इसे टेस्ट कर लिया ना तो यह गारंटी है कि आप वीक में इसे एक बार तो जरूर बनाएंगे कि जितनी हेल्दी है उतनी टेस्टी भी है अब चलिए इने गानिश करते हैं फ्रेश धनिया पत्ती से यहां में फ्रेश धनिया पत्ती डाल दी है और अब हम इसमें डालेंगे नाइलान से अगर आपके पास यह अवेलिबल ना हो तो आप घर के कोई भी नमकीन आट कर सकते ह लेकिन मुझे लगता ही थोड़ा टेस्टी भी रहता है और अच्छा भी लगता है बनने में और अब फिर से थोड़ा सामलोग चाट मसला एड़ करेंगे तो चलिए अब हमारी चाट तयार है खाने के लिए खाओ प्यों मजे करो बापाई थैंक्यू फो वाचिंग माई वीडियो प्लीज अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा पैल आइकन को भी प्रेस करिएगा थैंक्यू फो वाचिंग